Good morning all of you. Today our topic वाक्य। वाक्य किसके आधार पर? रचना के आधार पर वाक्य। अभी हमने पिछले अध्याय में पढ़ा था, पिछले क्लास में अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर वाक्य आठ प्रकार के होते हैं और रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद होते हैं। कौन कौन से? सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य। सबसे पहले यहाँ देखते हैं सरल वाक्य। सरल वाक्य किसे कहते हैं? कि जिन वाक्यों में एक ही उद्देश्य तथा एक ही विधेय होता है, उन्हें सरल वाक्य कहते हैं। उद्देश्य विधेय, पिछली क्लास में बताया था, उद्देश्य कर्ता और विधेय क्रिया। मोनू रो रहा है, उदाहरण के तौर पर उसे तैरना आता है, यानी एक ही कर्ता है, एक ही क्रिया, अर्थात एक ही उद्देश्य एक ही विधेय, वो सरल वाक्य होते हैं। नेक्स्ट है संयुक्त वाक्य। जहाँ दो या दो से अधिक सरल वाक्य किसी संयोजक से जुड़े होते हैं, उन्हें संयुक्त वाक्य कहते हैं। यानी जहाँ एक से अधिक सरल वाक्य होते हैं और वो किसी संयोजक शब्द के द्वारा जुड़े हुए होते हैं। जैसे विजय की साइकिल गुम हो गई, इसलिए वह दुखी है। उसने खाना खाया और वह सो गया। तो इन दोनों वाक्यों में इसमें इसलिए और इसमें और शब्द, ये क्या किसका काम कर रहे हैं? संयोजक शब्द का काम कर रहे हैं। ये दोनों इस इन वाक्यों को आपस में जोड़ रहे हैं। नेक्स्ट है मिश्रित वाक्य, कि जिन वाक्यों में एक से अधिक उपवाक्य होते हैं उनमें से एक प्रधान तथा अन्य गौण उपवाक्य होते हैं, उन्हें मिश्रित वाक्य कहते हैं। यानी मिश्रित वाक्य के अंदर एक से अधिक उपवाक्य होते हैं। उपवाक्य मीन्स यानी कई वाक्य, कई उपवाक्य मिलकर एक वाक्य का निर्माण करते हैं। वाक्य होता है पूरा, लेकिन उसमें छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड होता है, उसे उपवाक्य कहते हैं। तो उसमें से एक तो मुख्य होता है, प्रधान होता है, तथा अन्य गौण होते हैं, उन्हें मिश्र वाक्य कहते हैं। अब जैसे देखिए, रणजीत ने कहा कि वह कल झांसी जाएगा। इसमें दो वाक्य होगा, रणजीत ने कहा वह कल झांसी जाएगा, किससे जुड़ा है? यानी संयोजक शब्द क्या है इसमें, इन दोनों का आपस में मिलान करने वाला की, कि वह कल झांसी जाएगा। रोमा वह कहानी पढ़ रही है जिसे शिक्षिका ने याद करने को कहा था। इसमें भी दो वाक्य हो रहे हैं, जैसे रोमा वह कहानी पढ़ रही है, कौन सी कहानी पढ़ रही है? जिसे शिक्षिका ने याद करने के लिए कहा था। तो इसमें जिसे और इस वाक्य में की, इन वाक्यों के द्वारा यानी ये संज्ञा उपवाक्य है।
देखिए, रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद हैं, सरल, संयुक्त और मिश्रित। सरल वाक्य सरल वाक्य वो होते हैं जिनमें एक ही उद्देश्य होता है और एक ही विधेय होता है। संयुक्त वो होते हैं जहाँ दो या दो से अधिक सरल वाक्य किसी संयोजक शब्द के द्वारा जुड़े होते हैं। और मिश्रित वाक्य वे होते हैं कि जिन वाक्यों में एक से अधिक उपवाक्य होते हैं, उनमें से एक तो प्रधान होता है और अन्य गौण उपवाक्य होते हैं, उन्हें मिश्रित वाक्य कहते हैं। अब यहाँ हम देखते हैं वाक्य रूपांतरण, यानी सरल का संयुक्त में और संयुक्त का सरल में। देखिए, सरल वाक्य से हम संयुक्त वाक्य बनाएँगे। सरल वाक्य है जैसे कठोर बनकर भी सहृदय बनो। तो अगर इसको ये वाक्य आ जाए और कहा जाए कि इसको संयुक्त वाक्य में परिवर्तित कीजिए तो संयुक्त वाक्य बनेगा इसका कठोर बनो परंतु सहृदय बनो, यानी इसमें संयोजक शब्द कौन सा हो गया? परंतु। इसी तरह नेक्स्ट देखिए, उसने घर आकर भोजन किया। सरल वाक्य है, इसका संयुक्त वाक्य बनाना है, वह घर आया और उसने भोजन किया, इसमें और शब्द से जुड़ा है। नेक्स्ट है, बाहर जाने के कारण मैं आ नहीं सका। इसका संयुक्त वाक्य हो जाएगा, मैं मैं बाहर गया हुआ था इसलिए आ नहीं सका। तो इसमें जो इसलिए शब्द है वो संयोजक का कार्य कर रहा है। नेक्स्ट है, घंटी बजने पर छात्र कक्षा में चली गई। ये तो हो गया सरल वाक्य और इसका संयुक्त वाक्य बनेगा, घंटी बजी और छात्र कक्षा में चले गए। इसी तरह से देखिए, सरल वाक्य से अभी हमने संयुक्त वाक्य बनाया, अब बनाएँगे सरल से मिश्र। अगर ऐसे भी हो सकता है कि जैसे संयुक्त वाक्य दे दें कि घंटी बजी और छात्र कक्षा में चले गए, इसका सरल वाक्य में परिवर्तन कीजिए तो इसका हो जाएगा घंटी बजने पर छात्र कक्षा में चले गए, यानी संयुक्त से सरल और सरल से संयुक्त। अब है सरल से मिश्र वाक्य बनाना। तो सरल वाक्य है, परिश्रमी व्यक्ति अवश्य सफल होता है। तो मिश्र वाक्य हो जाएगा कि जो व्यक्ति परिश्रमी होता है वह अवश्य सफल होता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, मैंने एक दुबला पतला आदमी देखा। तो इसमें मिश्र वाक्य हो जाएगा, मैंने एक व्यक्ति देखा जो दुबला पतला था। अब इसमें देखिए, सरल वाक्य से मिश्र वाक्य बनाते हैं ना, तो मिश्र वाक्य में प्रमुख वाक्य यानी मुख्य वाक्य वो होता है जिसकी क्रिया में कोई परिवर्तन नहीं होता है, वो मुख्य होता है, और जो गौण वाक्य होता है उसकी क्रिया में परिवर्तन हो जाता है। नेक्स्ट देखिए, स्वावलंबी व्यक्ति सदा सुखी रहते हैं। तो इसमें मिश्र वाक्य में हो जाएगा कि जो व्यक्ति स्वावलंबी होते हैं वे सदा सुखी रहते हैं। अब नेक्स्ट है संयुक्त वाक्य को मिश्र वाक्य में बदलना, या ऐसे भी हो सकता है मिश्र वाक्य को संयुक्त वाक्य में बदलना कि नीरजा ने, संयुक्त वाक्य है, नीरजा ने कहानी सुनाई और नमिता रो पड़ी। तो इसका मिश्र वाक्य बनाएगा कि नीरजा ने ऐसी कहानी सुनाई कि नमिता रो पड़ी।
नेक्स्ट है, मेरे पाठ्यक्रम में गोदान उपन्यास है, जिसके लेखक मुंशी प्रेमचंद है। ये है संयुक्त वाक्य। इसका मिश्र वाक्य बनेगा, मेरे पाठ्यक्रम में गोदान नामक उपन्यास वह उपन्यास है जिसे मुंशी प्रेमचंद ने लिखा है। नेक्स्ट देखिए, शीला ने एक पुस्तक मांगी और वह उसे मिल गई। तो इसका मिश्र वाक्य में रूपांतरण हो जाएगा, शीला ने जो पुस्तक मांगी थी उसे मिल गई। उस ऐसे भी हो सकता है या वह उसे मिल गई, वह भी आ सकता है। तो दोनों ही वाक्य यहाँ पे ठीक होंगे। तो अब हम इसमें से देखते हैं, यह हमारा रचना के आधार पर वाक्य हो गए और वाक्यों का रूपांतरण हो गया, सरल से मिश्र, सरल से संयुक्त और संयुक्त से मिश्र या मिश्र से संयुक्त। अब इसी आधार पर हमने कुछ प्रश्नों का निर्माण किया है। इसमें हमें बताना है कि वाक्य किस प्रकार का है। अभ्यास कार्य के लिए देखिए कि जैसे आकाश में उड़ते हुए बाज ने चिड़िया पकड़ी, किस तरह का है, सरल है, संयुक्त है या मिश्र वाक्य है, ये आपको बताना है। जिनकी आय कम है उन्हें सोच समझकर व्यय करना चाहिए। मैंने उस बच्चे को देखा था जो पतंग उड़ा रहा था। तुम बुद्धिमान हो इसलिए ढंग से बात करो। वह सब्जी मंडी जाकर केले, संतरे और टमाटर लाया। विवाह में चुन्नू मुन्नू और मैं जाएँगे। बात बात में परंतु कहना मुझे अच्छा नहीं लगता है। ध्यान से देखना इसमें क्या आएगा, यहाँ परंतु किसी शब्द को जोड़ने में नहीं है, कहने के अर्थ में हुआ है। सुषमा इसलिए स्कूल नहीं आई क्योंकि वह बीमार है। ये हमारा अभ्यास कार्य है। हमारा वाक्य का टॉपिक कंप्लीट हो चुका है, टू पार्ट में कंप्लीट हुआ है। पहला हमने पढ़ा है अर्थ के आधार पर और दूसरा हमने पढ़ा है रचना के आधार पर। अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद हैं और रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद हैं।